नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Sagar coaching centre Bhagwanpur. इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं nmms exam का omr sheet कैसे भरा जाता है, omr sheet भरने का सही तरीका क्या है। क्योंकि आप जानते हैं omr sheet जो होता है nmms का, उसको कंप्यूटर द्वारा चेक किया जाता है। अगर आप थोड़ा सा भी मिस्टेक करते हैं भरने में तो आपका रिजल्ट पेंडिंग में चला जाता है। तो इसलिए आप एग्ज़ाम देने से पहले इस वीडियो को देख लीजिए ताकि आप अच्छी तरह समझ जाएं कि nmms exam का omr sheet किस तरह का होता है और इसको कैसे भरना है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं, यही आपको omr sheet है। इसी तरह का सेम टू सेम आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा। और इसमें देखिए कैसे आपको भरना है। तो सबसे पहले आप भरने के लिए यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ रोल नंबर लिखा हुआ है और रोल नंबर जो होता है आपको बारह अंकों का होता है, जो आपके एडमिट कार्ड पर दिया रहता है। और इसको भरना किस तरह से है तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल बताया गया है। जैसे यहाँ पे आपका रोल नंबर जो भी है तो इस बॉक्स में एक बॉक्स में एक ही संख्या भरना है और भरने के बाद आपको नीचे उसका गोला भी करना है। जैसे इसमें तीन भरे तो यहाँ पे तीन के सामने आपको गोल भी करना है। और गोल किस तरह से करना है, देखिए पूरा गोल करना है, आधा अधूरा उसको नहीं छोड़ना है। तो रोल नंबर भरने के बाद उसके नीचे जो जो भी संख्या रहेगा, जो भी भरेंगे आप, जैसे इसमें दो भरेंगे तो दो के सामने गोला लगाएंगे, जैसे इसमें पाँच भरेंगे तो पाँच के सामने गोला लगाएंगे। इस तरह से आपको रोल नंबर भरना होता है। इसके बाद यहाँ पे देखिए कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, जनरल, एससी, एसटी। तो आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं, एससी में आते हैं तो दो के सामने गोला लगाना है, अगर एसटी में आते हैं तीन के सामने। अगर आप इनमें से नहीं आते हैं तो आपको जनरल वाले ऑप्शन में टिक करना है, यहाँ पे गोला लगाना है। ठीक है, पूरा गोल करके यहाँ पे हम स्क्रीन पे बता रहे हैं इसलिए पूरा गोल नहीं हो पा रहा, लेकिन आपको पूरा गोल करके लगाना है जैसे कि यहाँ पे लगाया गया। इसके बाद देखिए डिसेबिलिटी स्टेटस में अगर आप विकलांग कैटेगरी से आते हैं तो आपको इसमें से जो भी कैटेगरी में आते हैं, अगर आपको सुनने में समस्या है तो दो में लगाएंगे, लो विजुअल अगर आपको दिखाई नहीं देता है तो तीन में लगाएंगे। तो इसी तरह से आपको जो है अगर इनमें से कोई नहीं है तो आपको नन वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है। अगर आपको कोई समस्या नहीं है तो नन वाले ऑप्शन में आपको गोला करना है। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सर जी का साइन होगा इन दोनों में, इस वाले में ऑप्शन में आपको अपना नाम और साइन करना है। ठीक है, अपना नाम लिखना है और अपना सिग्नेचर करना है, ये तीसरे वाले ऑप्शन में। और इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। अब यहाँ से क्वेश्चन शुरू होता है। देखिए यहाँ पर सेट का क्वेश्चन है एक से नब्बे तक, तो यहाँ पर आपको जो भी जैसे एक का जो भी आंसर है तो उसको गोल करके यहाँ पे रंग देना है। और यहाँ पे नीचे निर्देश भी दिया गया है कि आपको कौन सा पेन इस्तेमाल करना है, कैसे करना है, तो आपको आगे बताएंगे। तो omr sheet के नीचे आपको एक और omr sheet रहता है जो आपको मिल जाएगा एग्जाम के बाद, ये ओरिजिनल आपको जमा करना होगा। और यहाँ पे देखिए मैट का है इक्यानवे से लेकर के एक सौ अस्सी तक, तो देख पा रहे हैं इस तरह से होता है।
ये omr sheet है। चलिए आपको निर्देश, ये देखिए, ये आपको कार्बन कॉपी रहेगा, ये नीचे में रहेगा, तो ये आपको मिल जाएगा एग्जाम के बाद, ठीक है। तो ये नीचे में रहता है। यहाँ पे निर्देश पढ़ लीजिए, देखिए क्या क्या दिया गया है। उत्तर पत्रक यानी omr sheet में गोला पूर्व सॉरी पूर्ण व गहरा न होने पर स्कैनर द्वारा न पढ़े जाने की जिम्मेवारी स्वयं परीक्षार्थी की होगी। अगर आप सही से नहीं रंगेंगे तो वह गलत माना जाएगा। और इसके बाद देखिए, रोल नंबर एवं नाम लिखने के लिए नीले काले बॉल पेन का उपयोग करना है। तो जिस पेन से आप अभी लिखते हैं वही नीला नीला यानी ब्लैक या ब्लू का ही इस्तेमाल कर सकते हैं, अदर किसी पेन का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। इसके बाद देखिए, ओवल या वृत्त को गहरा करने के लिए केवल नीले काले बॉल पेन का ही उपयोग करना है। ओवल से बाहर न तो किसी प्रकार का कोई निशान लगाए और न ही आपको कुछ भी लिखना है। संबंधित जाति, वर्ग एवं निःशक्त स्थिति की संख्या ओवल को ही गहरा करें। तो ये सब आपको ध्यान से भरना है। प्रत्येक प्रश्न में एक अंक रहता है और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, इसलिए आप सारा बना दीजिएगा, जो नहीं आता उसको भी लास्ट में भर ही दीजिएगा। तो ये समझ में आ गया, देख लीजिए यहाँ पे किस तरह से इसको गोला करना है, इस तरह से ही आप करेंगे। तो अभी से आप इसका प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो मैंने बताया ये omr sheet rajasthan के लिए है, लेकिन अदर स्टेट में भी आपको इसी तरह का omr sheet होता है। तो उम्मीद करते हैं आपको सारी जानकारी मिल गई होगी।